हाथरस में हुए गैंगरेप कांड के बाद देश में उबाल देखने को मिल रहा है। हाथरस कांड के बाद पीड़िता के परिवार ने प्रशासन की कार्यप्रणाली और सरकारी मशीनरी के कामकाज पर सवाल उठाया है। आज हम बात करेंगे यूपी में बढ़ रहे अपराध और पुलिस की कार्रवाई पर उठते सवालों के बारे में। BJP सरकार ने सत्ता में आने के बाद एक योजना शुरू की थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इस पर कितना अमल हो रहा है ये इन घटनाओं से सामने आ ही रहा है। प्रधानमंत्री Modi इलेक्शन के दौरान रेप के मामलों पर विपक्ष पर इल्जाम लगाते दिखाई दिए थे।
उत्तर प्रदेश की सरकार को डांटना पड़ा, एफ I R लिखो। इस देश में एक थाने में एफ I R लिखवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट को बीच में आना पड़ा। जिस देश राज्य में आपके एम एल ए के नाम आ रहे हैं, बलात्कार, उसके बाद हत्या, ये काम कौन से काम है? जरा उत्तर प्रदेश की जनता को गिनाओ तो। ये मां बेटों की बेटियों की इज्जत लूटने के लिए सपा सरकार बनाई थी, मां बेटियों की हत्या करने के लिए सपा सरकार बनाई थी, क्या यही काम किया आपने? ये काम है कि कारनामा?
इसके अलावा महिला सुरक्षा को लेकर सक्रिय BJP नेता स्मृति ईरानी भी दो हज़ार चौदह से पहले महिलाओं के विषय में काफी सक्रिय थी और लगातार आवाज उठाकर सरकार पर निशाना साध रही थी।
हमने कांग्रेस की सरकार के खिलाफ आवाज उठाने का प्रयास किया और कांग्रेस की सरकार हमारा लाठीचार्ज करा, न सिर्फ न सिर्फ महिलाओं पर घर बैठे अत्याचार कर रही है, बल्कि महिला अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाने वाले महिला मोर्चा करवा रही है। ये प्रमाण है इस बात का कि सोनिया गांधी जी ने महिलाओं के प्रति मात्र साउंड बाइट देने का काम किया है। महिलाओं का अगर वो असली कष्ट समझती तो ना तो उनके राज्य में महिलाओं पर अत्याचार बढ़ता।
लेकिन अब ये प्रधानमंत्री और इनके मंत्री के कोई भी बयान सुनने को नहीं मिलते। अब ये क्यों नहीं बोलते ये तो इन्हें ही पता होगा। हाथरस के लड़की के साथ जो हुआ वह गलत था। उन्नीस साल की दलित लड़की के साथ कुछ दिनों पहले गैंग रेप की घटना हुई थी। उसकी जीभ भी काट दी गई थी और उसकी रीढ़ की हड्डियां तोड़ दी गई थी, जिसके बाद वह दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में जिंदगी और मौत से जूझ रही थी। करीब पंद्रह दिनों के बाद उनतीस सितंबर को पीड़िता की मौत हो गई। हालांकि प्रशासन का कहना है कि पीड़िता की जीभ नहीं काटी गई थी, गला दबाने से जीभ दांतों में आ गई और उसकी वजह से जख्म हो गया। ये जो भी घटना है उस लड़की के साथ हुई वो काफी दुखदाई है। इसके बाद जो यूपी पुलिस ने एक्शन लिया उस पर काफी सवाल खड़े हो रहे हैं। दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में हाथरस गैंगरेप की पीड़िता की मौत के बाद उनतीस सितंबर देर रात पुलिस युवती का शव लेकर हाथरस जनपद के बुलगानी गांव पहुंची। पीड़िता का शव गांव पहुंचा तो ग्रामीण अंतिम संस्कार के लिए राजी नहीं थे।
लेकिन पुलिस ने भारी विरोध के बावजूद परिजनों की गैर मौजूदगी में गैंगरेप पीड़िता का अंतिम संस्कार कर दिया। बताया जा रहा है कि गैंगरेप पीड़िता का शव रात करीब बारह पैंतालीस पर हाथरस पहुंचा। एम्बुलेंस को जब अंतिम संस्कार के लिए ले जाया जा रहा था तो लोगों ने उसे रोक दिया और एम्बुलेंस के आगे लेटकर आक्रोश जताया। दरअसल परिजन रात में शव का अंतिम संस्कार नहीं करना चाहते थे, जबकि पुलिस तुरंत अंतिम संस्कार करना चाहती थी। रात के करीब दो बजकर चालीस मिनट पर बिना किसी रीति रिवाज के और परिजनों की गैर मौजूदगी में पीड़िता का अंतिम संस्कार कर दिया गया। आप पुलिस का भी रवैया देखिए जो वहां पे मौजूद थी।
नहीं नहीं, कौन ये क्या चल रहा है इतना बस बता दीजिए सर, बस इतना सा मुझे बता दीजिए, बस मेरे इंफॉर्मेशन के लिए।
मैं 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 क्राइम ब्रांच में हूँ, मुझे I don't know, मैं बाहर से हूँ।
नहीं, अभी आप बोल रहे थे ना कि कुछ और चल रहा है। नहीं नहीं, अभी आपने मुझे नहीं अभी आपने मुझे बोला कि नहीं बॉडी नहीं है, क्या है सर, बॉडी है कि नहीं है?
मेरी ड्यूटी यहाँ पर है आप लोगों को इस बताने के लिए कि आप लोग आगे ना बढ़े।
जी मैं आपके मैं आगे नहीं बढ़ रही हूँ, आप मुझे बता दीजिए क्या चल रहा है, क्या चल रहा है सर?
बस यहाँ पर आप इस बारे में डी एम साहब से पूछ के आई हैं, डी एम साहब से आपकी बात हुई है, डी एम साहब से बात हुई है आपकी, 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 डी एम साहब से बात हुई है आपकी।
सर ये क्या चल रहा है सर, जल क्या रहा है सर, ये क्या जल रहा है, क्या जल रहा है सर, ये क्या जल रहा है सर? कितनी सर गलत बात है। नहीं नहीं, ये क्या जल रहा है, सब लोग खड़े हैं सर।
नहीं, बात मेरी सही है, जो ड्यूटी है मैडम वही बोलूंगा मैं।
नहीं नहीं, मेरी भी ड्यूटी है, क्या जल रहा है सर?
ड्यूटी आपकी बात डी एम साहब से हो चुकी है, डी एम साहब से बात हो चुकी है आपकी।
बॉडी क्या आप लोगों ने जला दी है?
ये कहाँ का इंसाफ हुआ कि परिवार की सहमति के बिना और बिना किसी रीति रिवाज के पीड़िता का अंतिम संस्कार कर दिया गया। ऐसे मामलों के बारे में सुप्रीम कोर्ट कहता है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के तहत गरिमा और निष्पक्ष उपचार का अधिकार केवल जीवित व्यक्ति को ही नहीं बल्कि मृत्यु के बाद उसके शरीर को भी उपलब्ध है। लेकिन पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट की इस बात को भी नहीं माना। इसके अलावा हिंदू धर्म के रीति रिवाजों के मुताबिक शव को रात को नहीं जलाया जाता। जो पुलिस ने किया वह कितना गलत था ये तो अब आपको पता चल ही चुका है। आखिर पुलिस की क्या मजबूरी थी कि शव बिना रीति रिवाज और बिना परिवार की मर्जी से जला दिया गया। प्रशासन से ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। इस मुद्दे पर कांग्रेसी नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी सरकार पर कुछ सवाल खड़े किए हैं।
देखिए, ये हादसा चौदह तारीख को हुआ, आज तीस तारीख है। आज पहली बार मुख्यमंत्री जी ने इस हादसे पर बयान दिया है। इतनी हैवानियत हुई इस लड़की के साथ, इतना बड़ा हादसा हुआ और पंद्रह दिन बाद इनका बयान आया है। और बयान में क्या कहते हैं कि प्रधानमंत्री जी का फोन आया और मैंने एस I T को बनाया है। क्या आपको प्रधानमंत्री जी के फोन के इंतजार का इंतजार था? क्या पंद्रह दिनों के लिए आप कुछ नहीं कर पाए? इस लड़की का इलाज नहीं किया आपने? पीड़िता को किसी अच्छे अस्पताल में नहीं ले गए? परसों रात को इन्हें दिल्ली लाया गया है। उसके परिवार के साथ कैसा व्यवहार किया कि अपनी बेटी की लाश आखिरी बार अपने घर नहीं ले जा पाए, उसकी चिता उसके पिता जला नहीं पाए, उनको एक कमरे में बंद किया।
इस तरह का व्यवहार अमानवीयता का सबसे बड़ा उदाहरण है। आपकी सरकार कितनी अमानवीय है, क्या क्या हो रहा है उत्तर प्रदेश में, और आप जिम्मेदारी नहीं ले रहे हैं। आप आज भी ये बयान दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी के फोन करने के बाद आपने एस I T जारी की है। ये पहले क्यों नहीं किया गया? चौदह तारीख को क्यों नहीं किया गया? क्या आपके प्रदेश में महिलाओं की सुरक्षा की कोई चिंता नहीं है? आप जिम्मेदारी नहीं लेंगे? किस तरह के मुख्यमंत्री हैं, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, किस तरह के मुख्यमंत्री हैं आप?
इसके अलावा यूपी से ही पिछले कुछ दिनों से रेप के कई और मामले सामने आए हैं। बुलंदशहर में चौदह साल की नाबालिग लड़की के साथ उसके ही पड़ोसी ने रेप किया। इस मामले में लड़के के पिता ने बुधवार रात को पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस ने बताया कि लड़के के पिता ने पड़ोस के रहने वाले रिजवान पर रेप का आरोप लगाया है। पुलिस ने आरोपी रिजवान को गिरफ्तार कर लिया है। इसके अलावा बलरामपुर में दलित युवती के साथ हैवानियत बरती गई। बाईस साल की दलित छात्रा के साथ गैंग रेप के बाद उसकी कमर और दोनों पैर तोड़ दिए गए। इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। पूरा इलाका और छावनी में तब्दील हो चुका है। आइए अब कुछ आंकड़ों की भी बात कर लेते हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की वार्षिक रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश में अपराध की एक भयावह तस्वीर चित्रित की गई है। एन सी आर बी की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दो हज़ार अठारह में बलात्कार के चार हज़ार तीन सौ बाईस मामले, यानी कि प्रतिदिन लगभग बारह मामले हो रहे थे उत्तर प्रदेश में। वहीं राज्य में महिलाओं के खिलाफ उनसठ हजार चार सौ पैंतालीस अपराध दर्ज किए गए हैं, जो दो हज़ार सत्रह में छप्पन हजार ग्यारह दर्ज किए गए थे। बच्चों के मामले में दो हज़ार सत्रह में एक सौ उनचालीस के मामले में दो हज़ार अठारह में एक सौ चौवालीस नाबालिग लड़कियों के साथ बलात्कार किया गया। एन सी आर बी की ही रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार अठारह में दो हज़ार सात सौ छत्तीस मामलों के साथ अपराध के मामलों में लखनऊ उन्नीस शहरों में शीर्ष पर है। इसी तरह राज्य में बच्चों के खिलाफ उन्नीस हजार नौ सौ छत्तीस अपराध दर्ज किए गए। इस सब मामले को लेकर जब कांग्रेसी नेता राहुल गांधी परिवार से मिलना चाहते थे तो पुलिस ने उन्हें ऐसा करने से रोक दिया और जाने नहीं दिया।
ये देखो, ये देखो, मेरे साथ चलो, मैं दिखाता हूँ।
यूपी पुलिस की तेजी हमने गैंगस्टर विकास दुबे के मामले में तो देखी ही है कि इस तरह गाड़ी पलटी, विकास दुबे ने पिस्तौल छीनी और पुलिस ने इनकाउंटर किया। ये कैसे सब हुआ, इस पर सवाल अभी तक खड़े होते हैं, लेकिन इनके ठीक से जवाब आज तक नहीं मिल पाए। तो बढ़ रहे क्राइम को लेकर तो पुलिस क्या ही जवाब दे पाएगी। Bureau report, Punjab Today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.